Hey everyone, welcome back to my channel. तो चलिए सीखते हैं घरेलू सामानों के नाम इंग्लिश और हिंदी में। तो पहला है रस्सी, और रस्सी को इंग्लिश में कहते हैं रोप, रोप। उसके बाद है बोरा, और बोरा को इंग्लिश में कहते हैं सैक। इसमें आलू, प्याज या फिर चावल ये सब आते हैं ना, उसे हिंदी में बोरा और इंग्लिश में सैक कहते हैं। नेक्स्ट है ताला और चाबी। तो ताला को इंग्लिश में कहेंगे लॉक और चाबी को इंग्लिश में कहेंगे की, की। उसके बाद है झाड़ू, जो हम सभी के घर में होता है, और झाड़ू को इंग्लिश में कहते हैं ब्रूम, ब्रूम। और इस तरह के जो झाड़ू होते हैं उन्हें हम कहते हैं इंग्लिश में बैम्बू ब्रूम, बैम्बू ब्रूम, क्योंकि ये बांस के बने होते हैं। नेक्स्ट है पोछा, और पोछा को इंग्लिश में कहते हैं मॉप, मॉप। ये हमारे घर में ज़रूर होता है क्योंकि झाड़ू पोछा लगाने के लिए हमें झाड़ू और पोछा दोनों की ज़रूरत पड़ती है। नेक्स्ट है साबुन, यानी कि इंग्लिश में कहेंगे सोप। साबुन को इंग्लिश में कहते हैं सोप। यह है साबुनदानी, और साबुनदानी को इंग्लिश में कहते हैं soap case, soap case. Next है नल, और नल को इंग्लिश में कहते हैं टैप, टैप। उसके बाद है इस तरह के बेसिन सबके घर में होते हैं, तो इसे इंग्लिश और हिंदी दोनों में ही हम वॉश बेसिन कहते हैं। वॉश बेसिन जो हाथ धोने के काम आते हैं। और इस तरह के जो सिंक हैं ये सबके किचन में लगे होते हैं, तो इसे इंग्लिश और हिंदी दोनों में ही हम सिंक कहते हैं। नेक्स्ट है करछुल। करछुल को इंग्लिश में कहते हैं लैडल, लैडल। नेक्स्ट है बाल्टी, और बाल्टी को इंग्लिश में कहते हैं बकेट। ये हमारे डेली लाइफ में काफ़ी यूज़फुल होता है। उसके बाद टब। टब को इंग्लिश और हिंदी दोनों में ही हम टब कहते हैं, जो पानी वगैरह स्टोर करने के लिए हम यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है जग, और जग को भी इंग्लिश और हिंदी दोनों में ही हम जग कहते हैं और इसे कहते हैं मग। हिंदी में भी मग कहते हैं और इंग्लिश में भी मग कहते हैं। इसका यूज़ हम करते हैं पानी को इधर या उधर ट्रांसफ़र करने के लिए एक बकेट से दूसरे बकेट में। नेक्स्ट घर में जो काफ़ी उपयोगी सामान होता है वह है आईना, और आईना को इंग्लिश में कहते हैं मिरर, मिरर। नेक्स्ट है कंघी, और कंघी को कहते हैं कॉम, कॉम। पर्दे तो हमारे घर में ज़रूर होते हैं, तो पर्दों को इंग्लिश में कहेंगे कर्टेन्स, कर्टेन्स।
नेक्स्ट है सुई, जो हम सिलाई करते हैं जिससे उसे हम सुई कहते हैं हिंदी में और इंग्लिश में कहते हैं नीडल नीडल। और धागा को हम इंग्लिश में कहते हैं थ्रेड थ्रेड। छोटी मोटी चीज़ें सीने के लिए जो हम अपने घर पे यूज़ करते हैं उन्हें नीडल और थ्रेड कहते हैं। और इस तरह के जो सुई होते हैं जिनसे हम स्वेटर वगैरह बुनने का काम करते हैं तो उसे कहते हैं इंग्लिश में knitting needles knitting needles. Knit का मतलब होता है बुनना बुनना। नेक्स्ट है टोकरी, और टोकरी को इंग्लिश में कहते हैं बास्केट बास्केट। उसके बाद है ये ओखली, और ओखली को इंग्लिश में कहते हैं mortar and pestle, mortar and pestle. Next है तवा, और तवा को इंग्लिश में कहते हैं ग्रिडल ग्रिडल। उसके बाद नेक्स्ट है चक्की और बेलन, तो बेलन को इंग्लिश में कहते हैं रोलिंग पिन रोलिंग पिन। और चक्की यानी कि चकला, जिसे इंग्लिश में कहते हैं रोलिंग बोर्ड रोलिंग बोर्ड, जो रोटियां बेलने और बनाने में यूज़ होते हैं हमारे डेली लाइफ में। नेक्स्ट है मोमबत्ती, और मोमबत्ती को इंग्लिश में कहते हैं कैंडल कैंडल। उसके बाद है रुई की बाती, जिसे हम दिया जलाने का काम करते हैं, तो इसे इंग्लिश में कहते हैं cotton wick cotton wick. Next है ये मिट्टी के दिए, और मिट्टी के दियों को इंग्लिश में कहते हैं अर्दन लैम्प अर्दन लैम्प। फिर है इस तरह के जो धागे आते हैं, यानी रस्सी जो इस तरह की आती है, उसे इंग्लिश में कहते हैं स्ट्रिंग स्ट्रिंग। नेक्स्ट है छाता, और छाता को इंग्लिश में कहते हैं अम्ब्रेला अम्ब्रेला। यह है घड़ी, और घड़ी को इंग्लिश में कहते हैं क्लॉक, जो हर किसी के घर में ज़रूर होता है। क्लॉक, घड़ी को कहते हैं क्लॉक। और इस तरह की जो घड़ी होती है जो हम मेज पर यानी टेबल पर रखते हैं, उसे कहते हैं अलार्म घड़ी अलार्म घड़ी। और ये है दरी, जिसे हम फर्श पे लगाते हैं, तो उसे इंग्लिश में कहेंगे कारपेट कारपेट। दरी को इंग्लिश में कहते हैं कारपेट। नेक्स्ट है जो इस तरह के पायदान होते हैं जो हम सब सभी घर के दरवाजे पे लगाते हैं पैर पोंछने के लिए, तो उसे इंग्लिश में कहते हैं door mat door mat. Next है ये मथनी मथनी, जिसे इंग्लिश में कहते हैं चर्नर। दाल वगैरह मथने के लिए हम इसे यूज़ करते हैं, तो उसे इंग्लिश में कहते हैं चर्नर। नेक्स्ट है ये चिमटी या फिर चिमटा, जिसे इंग्लिश में टोंग्स या फिर ट्वीजर्स कहते हैं।
नेक्स्ट हमारा हाउस होल्ड आइटम है ये कैंची, और कैंची को इंग्लिश में कहते हैं सीज़र। ये लगभग हर किसी के घर में ज़रूर होता है। उसके बाद है ये शीशे की जार, इसे हम शीशी कहते हैं हिंदी में और इंग्लिश में कहते हैं जार। जार जो हम चीज़ों को रखने के लिए, कंटेन करने के लिए यूज़ करते हैं, इन्हें हम ग्लास कंटेनर भी कह सकते हैं। नेक्स्ट है ये चटाई, जिसे इंग्लिश में कहते हैं मैट, मैट। फिर है ये झूला, जो हर किसी के घर में लगा हुआ होता है, तो उसे इंग्लिश में कहते हैं स्विंग। झूला को इंग्लिश में कहेंगे स्विंग। नेक्स्ट है ये पंखा, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं सीलिंग फ़ैन, सीलिंग फ़ैन। पंखा को कहेंगे फ़ैन, लेकिन इस वाले पंखा को कहते हैं सीलिंग फ़ैन। हमारे घर में जो पलंग लगे हुए होते हैं उसे इंग्लिश में कहते हैं बेड, बेड। फिर है ये कुर्सी, और कुर्सी को इंग्लिश में कहते हैं चेयर, चेयर, जिस पर हम बैठने का काम करते हैं या फिर बैठ के पढ़ाई भी अच्छे से कर सकते हैं। नेक्स्ट है यह टेबल, हिंदी में इसे कहते हैं मेज़ और इंग्लिश में कहेंगे टेबल, टेबल। इसे कहते हैं तकिया और इंग्लिश में कहेंगे पिलो, पिलो। और तकिया की खोली को कहेंगे pillow cover, pillow cover. Next है ये चादर, जो हम बेड पे बिछाते हैं तो उसे इंग्लिश में कहेंगे बेडशीट, बेडशीट। और इस तरह के जो गद्दे पलंग में लगे होते हैं उसे हम कहते हैं मैट्रेस, मैट्रेस। नेक्स्ट है ये कूड़ादान, जिसमें हम कूड़े कचरे अपने घर के डालते हैं उसे कूड़ादान कहते हैं हिंदी में और इंग्लिश में कहते हैं डस्टबिन, डस्टबिन। नेक्स्ट है ये कंबल, और कंबल को हम इंग्लिश में कहते हैं blanket, blanket. So that is it for today's video guys. If you find this video useful and informative, then please hit the like button and also subscribe to my channel. Thanks for watching. We'll meet you guys in the next video. Bye bye. Take care.